हम कैसे जो हमारा ओरिएंटेशन है उसको हम प्राप्त नहीं कर पाते हैं। यदि हम NCERT को पढ़ते समय ध्यान दें तो हमारा पूरा ध्यान जो एक बिगिनर स्टूडेंट होता है, जो अभी शुरुआती दौर में आया हुआ है, जो बहुत ही जो अपना फंडामेंटल बनाना चाहता है, वो जब इस डॉक्यूमेंट के साथ डील करता है तो 2000 से ज्यादा पन्ने उसको डील करने पड़ते हैं, अगर वो केवल नई NCERT ही पढ़ रहा है तो। और इन सबसे मुख्य जो किताबें हैं उसमें उसका पूरा ध्यान ये रहता है कि सबसे पहले एक बहुत बड़ा टास्क है कि मुझे ये 2000 से ज्यादा पन्ने पढ़ने हैं, बल्क में ये बुक्स जो है वो हमें खत्म करनी है, और वो इसको रीडिंग मैथोलॉजी में लेकर चला जाता है और उसका पूरा ध्यान रहता है। दो तरह की गलतियां होती हैं, एक या तो वो केवल सरसरी निगाह से पढ़ने की कोशिश करता है, 2000 से ज्यादा पन्ने पढ़ने में भी बहुत अच्छा खासा समय लगता है, और जब ये इससे गो थ्रू होता है तो उसकी हालत खराब हो चुकी होती है, वो काफी एग्जॉस्टेड और थका हुआ और डिसओरिएंटेड महसूस करता है कि उसने पढ़ने के बाद कुछ हासिल किया या नहीं किया। दूसरी गलती होती है जब हम स्टूडेंट शुरुआत करते हैं तो वहां पर वो बेसिक मैथोलॉजी के साथ चलना शुरू करते हैं, यानी उसके साथ तुरंत नोट्स बनाना शुरू करते हैं। नतीजा ये होता है कि उनकी जो ग्रोथ होती है, यानी कि जो उनकी किताबें पूरे करने का समय वो बहुत ज्यादा लगने लगता है। कुछ समय बाद उनको उलझन होने लगती है, 2-3 महीने का जब समय बीत जाता है तो उनको लगता है कि अभी तो मेरा एक ज्योग्राफी पूरी खत्म नहीं हो पाई, अभी तो हिस्ट्री पॉलिटी ये सब बचा हुआ है, तो उनके अंदर एक बड़ी जो है अकुलाहट होती है और वो उसको छोड़ देते हैं जहां उनकी मेहनत हुई है, क्योंकि अभी और बुक्स पढ़नी है, मेंस की बुक्स पढ़नी है, जो मेजर बुक्स हैं वो पढ़नी है, तो उनको लगता है इसमें मेरा बहुत समय चला जा रहा है, और फिर वो क्या होता है कि वो आधे अधूरे प्रोजेक्ट को वहां छोड़ देते हैं। यकीन मानिए शायद ऐसा ही आपके साथ होता होगा। तो सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि ये बहुत बल्क मटेरियल है और इसमें हमें अपने काम की चीजें जो यूपीएससी की रिक्वायरमेंट है उसको निकालना बहुत जरूरी होता है। ये हमारी दो गलतियां होती हैं, या तो हम केवल उसको रीडिंग करते हैं, गो थ्रू करते हैं, तो उसमें हमारा जो जिसे कहते हैं कॉन्सेप्ट, जो क्रक्स होता है वो हमसे छूट जाता है, या तो अगर हम स्लो एक एक करके नोट्स बनाना शुरू करते हैं तो हमारी स्पीड खत्म हो जाती है और थोड़े समय बाद हमें लगता है कि हम डिसओरिएंटेड हो चुके हैं और हम कभी अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच पाएंगे। अब सवाल यह है, हम आगे देखते हैं कि दूसरी सबसे बड़ी गलती क्या होती है। यदि हम बात करें तो जब हम NCERTs पढ़ रहे होते हैं तो हमें यह नहीं पता होता है कि यूपीएससी इसमें से क्या क्वेश्चन हमसे पूछने जा सकता है या इसको पजल बेस्ड क्वेश्चन में कैसे कन्वर्ट कर सकता है, यानी कि वो अलग-अलग चैप्टर को जोड़कर एक इंटरडिसिप्लिनरी क्वेश्चन यानी अंतर्विषयक क्वेश्चन का वो निर्माण करता है। तो होता क्या है कि पढ़ते समय जो स्टूडेंट होता है वो जब इसकी फर्स्ट रीडिंग करता है या NCERT पढ़ता है तो वो केवल इंफॉर्मेशन यानी सूचनाओं पर बहुत भरोसा करता है। वो इंफॉर्मेशन पढ़ता है, उसको लगता है कि जो बोल्ड में लिखा हुआ है या जो बॉक्स में लिखा हुआ है दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, और वो उसको इंटरलिंक नहीं कर पाता, कनेक्ट नहीं कर पाता है। इसके लिए एक एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ती है। आपको बीटीएल आना चाहिए, यानी बिटवीन द लाइन, यानी कि जो वो कह रहा है उसका भावार्थ क्या होगा, उसको अप्लाई कैसे करेंगे, उसको क्वेश्चन के साथ जोड़ेंगे कैसे, छठी क्लास की NCERT और नवी क्लास की NCERT के कॉन्सेप्ट को आपस में कैसे इंटरलिंक करके उसके ऑप्शंस का निर्माण किया जा सकता है, और इस पूरी अधूरी और बिखरी हुई जानकारी को एक जगह लाकर कंसोलिडेट कैसे किया जाता है, यह सबसे इंपॉर्टेंट होता है। बीटीएल से ही आपके कॉन्सेप्ट का निर्माण होता है। और जो NCERT हमारे एस्पिरेंट्स को पढ़ना है, जो सिविल सर्विसेज में जाना चाहते हैं, उनके लिए बीटीएल यानी बिटवीन द लाइंस और कॉन्सेप्ट मेकिंग प्रोसेस सबसे इंपॉर्टेंट होता है, रादर देन कि हम केवल इंफॉर्मेशन पढ़ें, अपने आप से कहें कि आज मैंने 50 पेज पढ़ लिया या मैंने 60 पेज पढ़ लिया। यानी आप अपने टाइम को क्वांटिटेटिव से ज्यादा क्वालिटेटिव करने की कोशिश करेंगे। जी हां, आप मात्रात्मक कितने अपने पेजेस पढ़े, that is not very important. आपने जो पेजेस पढ़े उसमें बिटवीन द लाइन यानी उसके जो मतलब है, उसके जो भावार्थ है, वो आपको कितना समझ में आया और क्या आप जब यूपीएससी क्वेश्चन देगा तो उस इंफॉर्मेशन को आप अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, that is a very very important concept. तो यहां पर जो आपका NCERT जो पढ़ना होता है यूपीएससी के लिए, सिविल सर्विसेज के लिए, वो बिटवीन द लाइन आपको पढ़ना होता है, याद रखिएगा। रादर देन इंफॉर्मेटिव, हम जो है वो क्वालिटेटिव अप्रोच की तरफ यानी कि जो हम उसके गुणात्मक आयामों की तरफ जाने का प्रयास करते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि मैं इस कोर्स में आपके लिए क्या लेकर आया हूं। सबसे बड़ी बात है कि आपको बल्क मटेरियल्स की रीडिंग से बचाना है, आपका टाइम सेव करना है और सबसे बड़ी बात है आपको नेक्टर यानी उसका अर्क देना है कि एक्चुअली में आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या है। तो इस बैच को मैंने कुछ अलग तरीके से जो है वो फॉर्म किया, इसीलिए मैंने इसका नाम NCERT आंदोलन रखा है, जिसमें मास मूवमेंट जोड़कर ये जो भय है, ये जो समय हम बेकार करते हैं, नई NCERT पुरानी NCERT, इससे हमें बचाना है। और जो मेजर कॉज है, जो जैसे लक्ष्मीकांत या जो हायर बुक्स है, उसके लिए आपको प्रेरित करना है कि आप वहां जाकर उसको प्रिपेयर करें। तो जैसे सबसे पहला बीटीएल यानी कि हम इसको बिटवीन द लाइन हम जिसे कहते हैं, यानी कि वो टीचर अपने एक्सपीरियंस से निकालता है। उसके लिए आपको कम से कम यूपीएससी का पैटर्न पता होना चाहिए, क्वेश्चंस पे आपकी कमांड होनी चाहिए कि किस तरह से क्वेश्चन अपना नेचर चेंज कर रहे हैं 2011 से पहले, 2011 के बाद, रिसेंट में पजल बेस्ड क्वेश्चन का क्या ओरिएंटेशन है, तो उसके लिए हम पूरी रिसर्च करते हैं, तो बीटीएल वहां से निकल कर आता है। दूसरा एलडब्ल्यूएमआई नोट्स। अब सवाल है कि मैंने पढ़ भी लिया और मेरे नोट्स बनाने में इतना मोटा जो है नोट्स बना, तो इसके लिए मैंने एक मेथड डेवलप किया LWMI, less word more information. मैं इसकी वीडियो भी जो है डाल चुका हूं। तो एलडब्ल्यूएमआई नोट्स कैसे बनाते हैं वहां पर मैं बहुत फोकस करता हूं। और एलडब्ल्यूएमआई बेस यानी कि आपके जो नोट्स होंगे वो आपकी कॉपी में हमेशा के लिए तैयार हो जाएंगे, आपको दोबारा कोई नोट्स बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके साथ साथ क्रक्स नोट यानी पीडीएफ फॉर्मेट में आपको सपोर्टिव नोट्स दिए जाएंगे ताकि आपको एलोबरेटिव स्टडी करनी है तो भी आप उसके थ्रू गो थ्रू हो सकते हैं। अगला जो सबसे महत्वपूर्ण, चूंकि मुझे जाना जाता है करंट अफेयर्स ओरिएंटेड के लिए, और करंट अफेयर्स में जो मेरी कमांड है वो उसके साथ मैं आपको NCERT के साथ जोड़ूंगा। NCERT चूंकि 2005 के फ्रेमवर्क पर बनाई गई है तो उसमें बहुत सा अपडेटेड मटेरियल मिसिंग है जो अभी आज आज के समय में 2021-2022 के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है वो पूरा तरह से मिसिंग है। तो चूंकि करंट अफेयर्स में मेरी एक कमांड है, बहुत सी नई चीजें हो रही है, बहुत सी नई चीजें आ रही हैं, तो मैं लगातार उसको जोड़ता चलता हूं। ये मेरा एक सबसे प्लस पॉइंट है। साथ ही साथ शुरू किया मैंने आंसर राइटिंग, यानी आप NCERT को बेस बनाकर अपनी जो मेंस की आंसर राइटिंग है उसको भी कर सकते हैं। तो ये पूरा एक बोनेंजा है, पूरा एक आंदोलन है, पूरा एक महत्व है ये इंपॉर्टेंट।